Bharat ने इस साल पचहत्तरवां गणतंत्र दिवस मनाया है। यह हर भारतीय के लिए बहुत खास दिन होता है, इसलिए सभी लोग इस दिन अपने दोस्तों और परिवार को गणतंत्र दिवस की शुभकामनाएं और बधाई देते हैं। लेकिन बुलंदशहर में एक व्यक्ति ने देश के लिए कुछ करने और बधाई देने का अलग ही तरीका निकाला है। ई रिक्शा पर देश के महापुरुषों की तस्वीरें लगाकर सवारियों को उनके गंतव्य तक पहुंचाया। वहीं लोगों ने कहा कि छब्बीस जनवरी के दिन इस तरह से कार्य करना ई रिक्शा चालक के देश के प्रति प्रेम को दर्शाता है। इस व्यक्ति ने छब्बीस जनवरी पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस पर ई रिक्शा पर सवारियों को फ्री में उनके गंतव्य तक पहुंचाने का संकल्प लिया। इस ई रिक्शा चालक की नगर में चारों तरफ प्रशंसा हो रही है। देश के प्रति देशभक्ति के इस जज्बे को लोग सलाम कर रहे हैं। गणतंत्र दिवस हर साल छब्बीस जनवरी को हमारे देश में बहुत खुशी और गर्व के साथ मनाया जाता है। आज ही के दिन उन्नीस सौ पचास में भारतीय संविधान लागू हुआ था। हम सभी जानते हैं कि भारत को स्वतंत्रता पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को मिली थी, लेकिन राष्ट्रीय का अपना कोई संविधान नहीं था। इसी दिन यानी छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को हमारे देश का संविधान लागू हुआ था, जिसे बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने बनाया था। आज इसी संविधान की वजह से हमारा देश पूर्ण गणतंत्र है। इस दिन सबसे पहले भारत के प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति इंडिया गेट पर स्थित अमर जवान ज्योति पर देश के शहीदों को श्रद्धांजलि देते हैं। एक लोकतांत्रिक देश में रहना हम सबके लिए गर्व की बात है। बुलंदशहर में गणतंत्र दिवस के दिन ई रिक्शा चालक सवारियों को फ्री में उनके गंतव्य तक पहुंचाने का कार्य कर रहे विजेंद्र सिंह ने बताया कि मेरा मकसद एक सच्चे राष्ट्रभक्त की तरह देश को एक बेहतर जगह बनाने में योगदान देना है। गणतंत्र दिवस मेरे व सभी देशवासियों के लिए सम्मान की भावना है। छब्बीस जनवरी का हमारे देश के लिए बहुत महत्व है। इसी दिन उन्नीस सौ तीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने लाहौर अधिवेशन में पूर्ण स्वतंत्रता की मांग की घोषणा की थी। उसके बाद उसी दिन उन्नीस सौ पचास में भारत एक गणतंत्र के रूप में अस्तित्व में आया। गणतंत्र दिवस हम सभी भारतीयों के अंदर हर्ष, उल्लास और नई सोच का संचार करता है। देशवासियों को यह संकल्प लेने के लिए प्रेरित करता है कि वो अमर शहीदों के बलिदान को व्यर्थ नहीं जाने देंगे और अपने देश की रक्षा, गौरव और उत्थान के लिए सदा समर्पित रहेंगे।
क्या नाम है आपका?
विजेंद्र नाम।
आप ये आज छब्बीस जनवरी में ये फ्री रिक्शा चला रहे हैं, तो कितने दिन से चला रहे हैं और कैसा लगता है?
दो हज़ार इक्कीस से चला रहा हूँ मैं, आज दसवीं बार चल रहा है और चौदह अप्रैल, छब्बीस जनवरी और पंद्रह अगस्त को मैं फ्री सेवा देता हूँ जनता के लिए। मेरा
जैसे जैसे आप मजदूरी करते हैं और एक दिन फ्री चलाकर आपको कैसा लगता है ये?
मुझे बहुत बहुत अच्छा लगता है और बहुत ही शुभकामनाएं मिलती हैं और बहुत बड़े बूढ़े आशीर्वाद दे के जाते हैं, बच्चे प्यार दे के जाते हैं और बहुत ही अच्छा लगता है।
लोगों से कैसे अपेक्षा करते हैं?
वो ज़्यादातर अच्छा बोलते हैं कि बहुत अच्छा है।
छब्बीस जनवरी पर ही क्यों चलाते हैं?
हमारे जो देश का संविधान लागू हुआ था वो आज का दिन हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण दिन है, तो इस वजह से मैं जनता की सेवा करता हूँ।